Hello and welcome back to our channel. पिछली वीडियो को बहुत सही रिस्पांस देने के लिए थैंक्स। अपनी पिछली वीडियो वन मिलियन क्रॉस कर चुकी है। तो बेसिकली आज अपन डिस्कस करेंगे airpods pro के बारे में। जैसे आपको पता है, आप मार्केट में आजकल जा रहे होगे, हर मॉल हर ऑफिस के पास में आपको कोई ना कोई आके पूछता होगा, बताता होगा कि मेरे पास airpods pro है, क्या आपको लेना है, ओरिजिनल है, ये बोल के आपको वो बेचता होगा। ठीक है, मेरे सामने दो airpods pro पड़े हैं। ठीक है, क्या आप पहचान सकते हो कि कौन सा ओरिजिनल है या कौन सा fake? नहीं पहचान पाओगे क्योंकि एकदम सेम दिख रहे हैं, एकदम सेम लुक, एकदम सेम, कुछ भी डिफरेंस यहाँ समझ में नहीं आ रहा है। ठीक है, पर मैं आज बताता हूँ कि कैसे पता कर सकते हैं हम लोग कि ये कौन सा ओरिजिनल है और कौन सा fake. ठीक है, देखो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ चेक करने की जो होती है वो होती है यहाँ पर जो आपको दिख रहा होगा, यहाँ दिख रहा होगा आपको design by Apple in California, assembled in China. ये ओरिजिनल जो है वो एक्चुअली असेंबल्ड इन चाइना होता है। ठीक है, लेकिन जो आपको fake होंगे वो हंड्रेड एंड टेन परसेंट बता रहा हूँ, आपको हमेशा देखने मिल जाएगा कि वहाँ लिखा होगा असेंबल्ड इन यूएसए। ठीक है, you can see USA. ठीक है, जितना मैंने इन्वेस्टिगेट किया है ये असेंबल्ड कोरिया में भी होते हैं, बट बहुत कम देखने मिला है। ठीक है, बहुत ही कम देखने मिला है। तो मेक श्योर सबसे पहले आप ये चेक कर लो कि असेंबल्ड इन यूएसए नहीं होना चाहिए, अपना चाइना ही होना चाहिए। अगर ये यूएसए लिखा है मतलब समझ जाओ कि वो fake है। सेकंड जो चीज़ मेन होती है वो होती है इसकी सीरियल नंबर। ठीक है, ये आपको कई वीडियो में देखने मिलेगा, कई वीडियो में देखने नहीं मिलेगा। तो बेसिकली हाँ, राइट साइड वाला जो है वो fake है और लेफ्ट साइड वाला जो है वो ओरिजिनल है। ठीक है, अगर आप कभी भी इनकी ना आई सीरियल नंबर देखोगे तो सीरियल नंबर में देखो, ये थोड़ा मेरा एक साल डेढ़ साल पुराना है। ठीक है, सीरियल नंबर यहाँ मेंशन होता है। ठीक है, यहाँ पर तो जो भी सीरियल नंबर होगा, ठीक है, वो और जो आपके airpods होंगे वो बेसिकली सेम नहीं होते हैं। मतलब अगर मान लो आप मेरे इसमें देखोगे तो यहाँ पर आपको दिखेगा कि मेरा सीरियल नंबर में सिक्स एल लिखा है, तो जो मेरे airpods हैं, अब मेरे airpods का अगर आप चेक करोगे सीरियल नंबर तो वो सिक्स एल नहीं होंगे, वो एक सीक्वेंस में होंगे। जैसे मेरा है एल एम, सिक्स एम और सिक्स एन। ठीक है, तो हमेशा आप याद रखो कि जो आपके airpods pro के बड्स हैं उनका सीरियल नंबर सीक्वेंशियल होता है, सेम नहीं होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। ठीक है, तो ये है सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट मेन चीज़। पहला कि आपको ये चेक करना है कि यहाँ पर ये असेंबल्ड इन यूएसए लिखा है या चाइना लिखा है। चाइना लिखा है मतलब इट्स गुड, यूएसए लिखा है मतलब सही नहीं है। सेकंड, आपको ये चेक करना है कि उसका सीरियल नंबर जो है वो सीक्वेंस में है या नहीं। ठीक है, सीक्वेंस में होना चाहिए। ठीक है, और उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है, जब भी आपको ये मिले, I know वो कनेक्ट करने नहीं देगा, राइट। तो सबसे फर्स्ट चेक तो आप ये कर सकते हो। ये चेक करने के बाद आपका सेकंड चेक जो रहेगा वो रहेगा आप इसको ओपन करना। बेसिकली सेम दिखता है, मतलब इट्स हंड्रेड परसेंट, मतलब अगर मैं इसको ऑन करूँगा तो मेरे फ़ोन में अभी रिफ्लेक्ट हो जाएगा कि हाँ बिल्कुल, मतलब जैसा ओरिजिनल वाले में दिखता है ना airpods, वैसे ही fake में भी दिखता है। तो आप अंदर से नहीं पहचान पाओगे, ठीक है। बाकी आप अगर आप मेरे से फिजिकल अपीयरेंस और इस समय देखोगे तो देखो, अगर आप नीचे देखोगे, ठीक है, यहाँ थ्री डॉट्स दिए हुए, बेसिकली ये स्पीकर है, ठीक है। जब कभी घूम जाता है किसी चीज़ का तो ओरिजिनल में स्पीकर नहीं आता है, वो इनबिल्ट रहता है, ठीक है, आपको पता भी नहीं चलेगा। तो ये भी एक बहुत बड़ी वो है। और अगर आप नोटिस करोगे ना तो यहाँ जो इसका चार्जिंग पॉइंट रहता है fake वाले का, वो अलग दिख जाता है कि, कि अलग से ऐड किया हुआ एक सी टाइप का चार्जिंग पोर्ट है, जबकि अपना वाला जो रहता है ओरिजिनल वाला वो एक अलग ही दिखता है, मतलब वो पहले से ही फिक्स्ड है अगर आप देखोगे तो, ठीक है। तो ये एक, ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। बट मेन पॉइंट जो मैंने आपको पहले बता दिया है वो यही है कि आप पहली चीज़ तो वेट से भी पहचान सकते हो, वो वाला भारी रहता है, अपना वाला हल्का रहता है, बट अगर आपके पास नहीं है ओरिजिनल तो आप नहीं कर पाओगे। मेन चीज़ है सीरियल नंबर। सीरियल नंबर से ज़्यादा सही कुछ भी नहीं है। सीरियल नंबर चेक करो, सीक्वेंस में होना चाहिए। अगर सीक्वेंस में है 99% वो ओरिजिनल है। अब उसके बाद एक परसेंट जो है वो सावधान रहें, सतर्क रहें वाला सिचुएशन हो जाता है। तो बस यही था, मतलब अगेन इसी वीडियो को वापस से अगर आपको अच्छा लगा तो इसे भी लाइक करें, शेयर करें और मेरा चैनल सब्सक्राइब करें। Thank you so much. मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में कुछ ऐसे ही कंपेयर करते हुए। बाय।